महंगाई का जो जिन है, इसको काबू करना है, बोतल में बंद करना है, अवाई जजबे से, बचारी अवाम, उसके लिए हमें सहूलते लेकर आनी है, अवाई जजबे से, अवाम को परिशानियों से, दुखों से चुटकारा मुम्किन दिलवाना है, जो कश्टी पार लगानी है, हमारा तो यह सवाल है कि कश्टी बीच मजदार फचाई किसने हैं? आज कल पाकिस्तानी एंकर न्यूज गम सुना रहे है, फल, सबजी और रासम ज़्यादा बीच रहे हैं, आलू पाँच रुपे किलो मिल रहे हैं, आलू मटर भिंडी लेसन, अलू लेले, हत्र लेले, नसर लेले, कीज़ लेले, कीज़ लेले, कद्दू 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 लेल पाकिस्तान में यहां पर आपको कुछ मनज़र दिखाऊंगा मरियम साहिबा ने कहा कि आवाम को आठा देंगे उनकी देहलीस पे पहुंचाएं कि आपको पुलीस के साथ जाना है वरना वो एक ट्रक को रोक कि उसको पूरा अग उस पर अटाक हो जाता है और उनके उसको को बॉरत डाले कर सुने के इतने बिजली के बेल है या इस और चीज़ का है देगार है वर या मैं तो तूर्ड या तो घृब आदमी जाए तो पहां जाए तूर्ड या मैं तो अब या इन्हें यही कहें के साब को कहें के फरी जायर की बोतल देते हैं सब पी ले खतम होगी आयर में तो अवाम को आटा मिल कैसे रहा गाड़ी किस ले खड़ी है गाड़ी चलाओ हमारे उपर समझ नहीं आती कि कैसे गुजारा करें अपना सोशल स्टेटस जो बढ़ाते हैं लेकिन पाकिसान में क्यों होता है पाकिसान में आम आदमी की पहली और आकरी तरजी आज भी क्या है दो वक्त की रोटी तक मेहदूद है ये हकुमत जो कि ये खुद भी बिकारी हकुमत है और आज भी हम वेगर्स हैं खुदा जाने हम चूजर्स कब बनेंगे इन से पहले भी भीक मांगते रहे आगे भी चलके भीकी मांगेंगे लिकन अफसोस इस बात पर होता है तो कैसे हो आप सब अच्छे ही होगी मैं भी अच्छी हूँ पाकिस्तान में आटे के लिए बुजूर्ग बुजूर्ग ओरतों से क्या करवाया जाता है ये बता क्या रही है और फिर आप सोचिए कि हम हमें हो क्या गया सालो बुजूर्गों को तो छोड़ दो आटा बाटने वाले वो तेरी मा जैसी होगी सुना अपने खातून को वो कह रही हमें हाथ लगाने लगाते कहते हाथ लगाने दो फिर आटा देने उस औरत ने बड़े ढखके चुपे लगाने का मतलब क्या होता है अब आपको एक और खातून की बुड़ी औरत की दास्तान सुनाता हूँ जिसको कहा गया इनको कहा गया कि नवाज शरीफ की तस्वीर वाले आटे के थहले आपको दिये जाएंगे अब नवाज शरीफ की तस्वीर पर जब एक सहाफी ने तनकीत की तो मरियम सहबा की जो रौनत थी उनके लहजे में जो रौनत थी वो कैसे चलक के बाहर आई वो एक वीडियो क्लिप में आपको दिखाता हूँ उसमें देखेगा कि जब सहाफी ने कहा कि आप पर एतराज हो रहा है कि अपने वाले सहाब की तस्वीर आप क्यों लगा रहे हैं आर्टों के थैलों पे उनका जवाब क्या था जरा सुने आपकी फोटो के वाले से है उसको बड़ा क्रिटिसाइज कर रही है कि आप अपने पॉबलिसिटी जो है जयसे इनका पहली बाद कि इनका जाती पैस है मरियम सहBA अपनी जेब से अपने पले से इंझा आटा दे रही है खुषूर वाला हुकूमत किसकी है नवाद शरीफ की तो तो हमें पता है लेकिन हुजूर पैसा आवाम का है पैसा हमारा है पैसा आपका नहीं है ये अवाम के टेक्स के पैसों से खरीद कि आप अवाम के मुँपे मार रहे हैं नवाज शरीफ सहाब की फोटो वाले आटे के थेले किस तरह से एक आम पाकिस्तानी की इज़त को मजरू कर रहे हैं ये इस बुड़ी औरत की जबानी सुन लिज़त की जिन्दगी इस जिल्लत की जिन्दगी से इस जिल्लत के आटे से यकीन कीजिए मौत अच्छी लग रही है तो मर्जा हो यार फिर ऐसा मुल्क जो कभी हमारा हिस्सा हुआ करता था उसकी कहानी उसकी दास्तान में आपको सुना तो बंगलादेश का एक वीडियो क्लिप है नाजरीन जो के बहुत बारिल हुआ हुआ है इस वक्त देखे बंगलादेश हमसे कितना आगे निकल गया और वहां की अवाम में शहूर है उनमें थोड़ा सा सहूर था अभी तो वो तुम से अलग हो गय थे अगर इसी जगा पर पाकिस्तान की अवाम होती तो दो दो थैले उठा कर लेकर जाती और एक दूसरे को नीचे देखे अगर यहां पाकिस्तान अगर होता ना तो इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ताकतवर था चार मुश्टंडे लेके आता अपने साथ और वो सारे का सारा रैशन साथ ले जाता रोजा इसी से रखे इसी से अफ़तार करें जो बाच गया ठीक है जो ना बचया उसे वैसे द्रिया बुर्द कर दे समंदर के अदर दफन कर दे खोद तो अपने महलों के अंदर भी वो कबरस्तान बना लेते हैं गरीब आदमी को इसे कबरस्तान में जगाने मिलती उसे 20 अधार किया 30 अधार में कबर देने के लिए गोरकन भी नहीं दिया लसन की क्या कीमत चल रही है कीमत 700 रुप्य किलो लसन 700 रुप्य किलो तमाटर कितने कीमत है 200 रुप्य किलो है अगर हम बात करें यह जो सबजी है जो सीजनल सबजी है इनकी क्या कीमत चल रही है यह जो टीनी है चिपनी यह 120 रुप्य किलो है बेंगन 120 रुप्य किलो है चिकन पाकिस्तान चाहे गरीबी भुक्मरी तंगहाली बदहाली नंगापनी इन चीजों से इतने मजबूर हो जाते हैं कि अपने बच्चों का गला घोट देते हैं और खुद आतम हत्या करने को मजबूर हैं लेकिन आखरी सांस तक भी यह मगरमच वाले आसु किसके लिए यहां से मैं आपको आगे लेकर चलूँगा गजा की चोटे चोटे बच्चों का खुराक के लिए तरसना कैसा है ऐसे किसी ने इनको जाहिल का नाम नहीं दी दिया उसके चलग देख लिए जी पीट का दोजख भुजाना हो ना जो भूख लगी हो तो फिर इनसान यह नहीं देखता कि वो टटी खा रहा है या भीक में मिला हल्वा चोटे चोटे बच्चे किस तरह से जमीन से उठाके खा रहे हैं यह मंज़र आपने देख लिया तो यह था आज का वीडियो और जो इनसे अलग हुआ पंगलादीस वो भी इनसे आगे है तो इनके लिए शरम से डू या थोड़ से इस वीडियो के बारे में वह कमेंट सेक्शन में बता देना आप अपना क्याल रखना लव्यों मैं किट कैट्स तो यह योग ट्वाइब